दिल्ली की कैबिनेट ने अभी हाल ही में दिल्ली का अपना एजुकेशन बोर्ड को मंजूरी दी है। दिल्ली के शिक्षा मंत्री manish sisodiya का कहना है कि ये जो नई बोर्ड बनी है जिसका नाम है DBSE, मतलब कि Delhi board of school education, इसके तहत दिल्ली स्कूल्स के अंदर अन्य प्रोग्रेसिव कंट्रीज़ के एजुकेशन के तर्ज पर यहाँ दिल्ली स्कूल्स में भी हाई क्वालिटी एजुकेशन दी जाएगी, जिसमें स्टूडेंट्स को देशभक्ति मतलब कि पेट्रियोटिज्म सिखाना, एक अच्छा इंसान बनाना और जॉब्स के पीछे भागने के बजाय जॉब्स को क्रिएट करना इसका मेन उद्देश्य रखा गया है। तो आइए जल्दी से इस न्यू एजुकेशन बोर्ड के हाईलाइट्स को देखते हैं। इस वीडियो को मैं आप तक लेके आ रहा हूँ, मेरा नाम है Ritesh Kumar. देखिए, manish sisodiya का कहना है यहाँ पे कि पूरे एकेडमिक ईयर में बच्चे पूरे साल भर पढ़ते हैं और at the end of the day वो तीन घंटे का एग्ज़ाम दे करके वो नेक्स्ट क्लास में प्रमोट हो जाते हैं। तो इससे बच्चे का जो है वो ऑलराउंड डेवलपमेंट नहीं हो पाता है, जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट है, जो मल्टी डायमेंशनल अप्रोच है वो प्रॉपर नहीं हो पाती है। कॉन्सेप्चुअल लर्निंग की बजाय रोट लर्निंग होने लगता है उनके अंदर। रोट लर्निंग मतलब जो हम लोग कहते हैं ना रटने की विद्या, जिसके तहत बच्चे के अंदर जो है वो कंप्लीट पर्सनालिटी डेवलपमेंट नहीं हो पाता है। सिसोदिया का कहना है कि तीन घंटे एग्जाम की बजाय स्टूडेंट्स के अंदर पूरे साल भर में कांस्टेंट इवैल्यूएशन होना चाहिए। कांस्टेंट इवैल्यूएशन का मतलब यहाँ पे है कि दो महीने के बाद आप स्टूडेंट्स का एकेडमिक चेक कीजिए कैसा है, या फिर आप क्वार्टरली चेक कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स का एक कांस्टेंट इवैल्यूएशन तभी होगा जब उसके अंदर देशभक्ति की भावना आएगी। यहाँ पे देशभक्ति का मतलब है जैसे कि महिलाओं का सम्मान करना, अपनी मिट्टी से प्यार करना, पशु पक्षी से प्रेम करना, अपने अंदर ईमानदारी को बढ़ाना, हर धर्म और जाति का सम्मान करना और उनके अंदर जो सिस्टम्स हैं, जो वैल्यूज़ हैं, उसकी रेस्पेक्ट करना, एक डिसिप्लिन तरीके से अपने पर्सनालिटी को डेवलप करना, ये इस न्यू बोर्ड की प्रायोरिटीज़ होंगी। आज के डेट में तकरीबन दिल्ली में कुल मिला के सत्ताईस सौ स्कूल्स हैं, जिसमें गवर्नमेंट स्कूल्स जो है वो एक हज़ार से ज़्यादा है और प्राइवेट स्कूल्स जो हैं वो सत्रह सौ से ज़्यादा है। तो इस एक हज़ार दिल्ली के जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं इसमें से तकरीबन बीस से पच्चीस स्कूलों में इस DBSE को लागू किया जाएगा, क्योंकि दिल्ली के अंदर जो मोस्टली स्कूल्स हैं वो या तो CBSE अफिलिएटेड है या फिर ICSE अफिलिएटेड है। Delhi government schools के अंदर जो CBSE का अफिलिएशंस है उनको डी अफिलिएट करके इस DBSE को लागू किया जाएगा। डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन दिल्ली का भी आप ट्वीट दे सकते हैं। Now Delhi has its own education board. Delhi education board got registered today. Congratulations to our students, teachers and all the stakeholders. This will bring the most awaited reform in our assessment system. तो स्टार्टिंग में जो है वो तकरीबन 20 से 25 Delhi government schools को Delhi board of school education से अफिलिएट किया जाएगा for the academic session 2021-22। तो ये कैसे खेल को बदलने वाला है? अब यह टीचर्स के द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया है कि बच्चों को आज स्टूडेंट सेंट्रिक लर्निंग सीखने की ज़रूरत है और वो जिस बोर्ड का अनुसरण करते हैं वो काफ़ी कम है। यह ना केवल बोर्ड बल्कि शिक्षा शास्त्र और सामग्री है जो एक अंतर बनाता है। और अगर स्टूडेंट्स की कॉम्पिटेंसीज को, चाहे वो प्राइमरी हो सेकेंडरी हो, अगर इस कॉम्पिटेंसीज को इन्फ्लुएंस किया जा सके तो मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच के अंदर उन्हें एक बहुत अच्छा एक्सपोजर मिल सकता है, जो कि फ्यूचर में एक कैटलिस्ट के तौर पर भी काम करेगा।
यहाँ पे हाईलाइट करना, यहाँ पे हाईलाइट करना की एक आवश्यकता है कि DBSE जो है वो CBSE का रिप्लेसमेंट नहीं है, लेकिन केवल एक नया युग है जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति मतलब कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में सही बैठता है। यह स्वागत योग्य परिवर्तन होने के दौरान बोर्ड को सर्वश्रेष्ठ पेश करने का भी अनुमान है कि स्कूली शिक्षा में अंतर्राष्ट्रीय प्रथाओं और तकनीकों जैसा कि दिल्ली सरकार द्वारा सामने रखा गया है, दिल्ली में छात्रों के लिए अन्य राष्ट्रीय बोर्डों से प्रतिस्पर्धा करने के लिए अनहेल्दी प्रेशर को काफ़ी हद तक रोक दिया जाएगा, यह मानना है सोनोवत का। So according to Delhi government, DBSE की जो नई शिक्षा होगी उनको प्रदान करने के लिए और असेसमेंट प्रोसेस करने के लिए एक हाई एंड टेक्निक्स को एम्प्लॉय करना पड़ेगा। इसमें आगे यह भी कहा गया कि शिक्षा प्रणाली द्वारा हर छात्र की रुचि, आवश्यकता और विशेषज्ञता को ध्यान में रखा जाएगा कि वे आखिरकार अपने करियर को आगे बढ़ाने के लिए किन कोर्सेज का चयन करें। तो यदि DBSE सफल साबित होता है तो अन्य राज्य अपने स्वयं के शिक्षा बोर्डों के लिए एक नीति अपनाने में सूट का पालन कर सकते हैं। केवल यह चिंता बनी हुई है कि विचार प्रक्रिया का उद्देश्य दीर्घकालिक परिवर्तनों को शुरू करना है, यह एक विशेष राज्य के राजनीतिक सेटअप में बदलाव के बावजूद होना चाहिए। तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ये लिख के बताइए कि ये जो DBSE education board है जो लागू किया जा रहा है दिल्ली स्कूल्स के अंदर, ये कितना इंपैक्टफुल रहेगा और ये अगर इंपैक्टफुल रहता है तो क्या अदर स्टेट्स इसे अपने अंदर लागू करेंगे या नहीं। So thank you for watching, have a nice day. और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अगर पसंद ना आया हो तो डिसलाइक करें। So thank you for watching, have a nice day.